किछन डिलाइट और आज हम बनाने वाले हैं खाने में टेस्टी और बनाने में बहुती इजी ब्राउनी कि ब्राउनी बनाने के लिए सबसे पहले हम स्टीमर तयार कर लेगे श्टीमर में पानी डालके इसको लिमी आज पर गेश पर रख़ देगे मैंने यहाँ पे लिए है पालेची बिस्किट और बोन-बोन बिस्किट अब हम इस दोनों बिस्किट को मिक्सी में क्रस्ट कर लेगें अब मैंने दोनों बिस्किट मिक्सी में पीस लिए है अब मैं इसको एक बरतर में निकाल लोगी अब हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्कून पोको पाउडर 1 टेबल स्कून ड्रिंकिक चोकलेक पाउडर 3 टेबल स्कून पिसी हुई चक्कर और अब हम इस सब चिज़को मिक्स कर लेगे इस सारी चिज़को मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डूद डालेंगे मैंने यहां पर 1 कप डूद डाला है अभी मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है तो अभी मैं 1 कप इसमें एड करूगी मैं अच्छे से इस सब सारी चीज़को मिक्स कर दूँ लेगे इस सारी चीज़को मिक्स करने के बाद हम उसको दो मिनिट के लिए साइड में रख देगे यहां पर मैंने ब्रावनी बनाने के लिए छोटी कटोरी का इस्तमाल दिया है अभी इस सारी कटोरी को हम घी से ग्रीस कर लेगे आप बटर पेपर भी रख सकते हो इस सारी कटोरी को अच्छे से ग्रेस करना है तुकि हमारी ब्रावनी इसमें चिपक ना जाए अब जो मैंने बेटर बनाया है उसमें हम डाल देगे एक रेगूलर पेकेट इनो और अब इसको अच्छे से ही लाना है अब हमारा बेटर रेडी है अब इसको हम कटोरी में डाल देगे और कटोरी को ऐसे टेप करना है इसलिए हमारी ब्रावनी अच्छे से फूले अब हमारी सब कटोरी रेडी है अब उसको हम चोस्टीमर रखाता दीमी आच पे उसपे रख देगे अब हम इसको तीन मिनिट तक एसे ही रखेगे तीन मिनिट के बाद हम ढकन खोल के एक बार चेक कर लेगे अब तीन मिनिट होने के बाद हम ढकन को खोल के उसके उपर जो पानी की परत है उसको हम पोच लेगे और वापस से ढकन को लगा देगे अब से पाच चे मिनिट के बाद हम इसको वापस कोल के लेखेगे हमारी ब्राउनी रेडी है अभी हम गैस बन करके उसको ठंडा कख होने देगे अब ठंडा होने के बाद अब सब ब्राउनी को हम चूरे की मदद से साइड में से पहले और अब हम इस ब्राउनी हमारी ब्राउनी रेडी है अब सब ब्राउनी में यहां पर रख दी है अब हम इसे वर्नट से कार्मिशिंग कर लेगे अब में एक ब्राउनी कट करके आपको दिखाती हूं अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और जैनल को सब्सक्राइब कीजिए फिल मिलते हैं अगले वीडियो में और आपको लाईएब और जापको सब्सक्राइब कीजिए खिल आपको लाईब कीजिए बीडियो में